नमस्कार मैं उप्रिया आज है 4 जुलाई चली जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को बिहार में COVID-19 प्रभावितों की संख्या 11,000 के पार बिहार में COVID-19 प्रभावितों का आखड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है बिहार स्वास्तव भाग की द्वारा बीते दिन जारी किये गए दूसरे अपडेट तक 427 नए मरीजों की पुष्टी की गई है जो इसके बाद बिहार में प्रभावितों की कुल संख्या 11,111 हो गई है पाइगे मामलों में प्रभावित जिलों की बात करें तो अर्वल में 5 और अंगाबाद में 19, बेगो सराय में 15, भागलपूर में 16, भोजपूर में 7, बकसर में 2, दर्भंगा में 21, गया में 8, गोपाल गंज में 1, जमुई में 8, जहानबाद में 5, क्यामूर में 7, कटिहार में 5, किशन गंज में 8, लखी सराय में 5, मधिपूरा में 2, मधुबनी में 5, मुंगेर में 20, नालंदा में 44, नवादा में 6, पस्चिम चंपारण में 19, पतना में 58, पुर्वी चंपारण में 19, पुर्णिया में 7, रोहतास में 4, सहरसा में 15, समस्तिपुर में 1, सारण में 21, शेखपुरा में 6, शिवहर में 3, सीतावडी में 3, सिवान में 24, सुपॉल में 4 मामले सामने आ हैं वहीं इससे ठीक होने वाले की संख्या भी लगातार बढ़ती जारी है स्वास्त विभा के तरफ से बीते दिन शाम 4 बजे तक जारी किये गे अपडेट के नुसार COVID-19 से अब तक बिहार में कुल मिला कर 8,211 मरीज ठीक हो चुके हैं वहीं अब तक इससे 84 लोगों की जान भी जा चुकी है राजपाल फागु चोहान ने सभी कुलाधी पतियों को दिया निर्देश राजपाल फागु चोहान ने सभी कुलाधी पतियों को निर्देश जारी करते वे साफतोर पर विश्वे द्यालों में ओनलाइन सेक्षा का प्रभावकारी कार्याले सुनिश्चित करने का आदेश जारी किया है जिसके तहट कुलपतियों को ओन्लाइन सेक्षिन की गुनवत्ता विक्सित करने, साथ ही ओन्लाइन सेक्षिन के सापताहिक रिपोर्ट राजभवन को भेजने का आदेश जारी किया गया है जिसके बाद राजभवन के इस निर्देश को राजभवन की वापसी होने लगी है क्योंकि नदियाँ पूरी तरीके से साफ हो रही है यह नजारा देखने को मिला है पूर्णिया जिले में जहांपर गंगा में रहने वाली राश्ट्रिय जलिये जीव डॉल्फिन परमान नदी पहुँच गई है जलालगर थाना के पीपर पाती गाउं में एक मच्छुआरे के जाल में डॉल्फिन को पकड़ा गया है दर्भंगा की जोती के नाम पर शुरू हुआ एक नए आविवाद गुरुग्राम से साइकल पर अपने पिता को बिठा कर 1200 किलोमीटर का सफर तै करके दर्भंगा पहुचने वाली जोती आज किसी परिचय के महताज नहीं है देश शिलेकर विदेश तक जोती की पहचान आज बनी भी है वहीं से बीट जोती की कहानी पर फिल्म बनाने की योजना भी बनाई गई है मगर अब इस पूरे मामले में एक नई कड़ी जुड़ गई है खबरों की माने तो जोती के पिता मोहन पासवान को मुंबई की एक वेब सीडीज और डॉक्यमेंटरी फिल्म निर्बान कंपनी ने नोटिस जारी कर दिया है कंपनी ने जोती के पिता पर करार तोरने का आरोप लगाया है और आपती जोताई है साथी सक्त से सक्त कदम उठाय जाने की चेताबनी भी दी है CSBC Home Guard Constable पत के लिए निकाली गई रिक्तियां Central Selection Board of Constable यानि CSBC भिहार पुलिस में 551 पदों पर भरती के लिए आवेदनों की मांग की गई है इच्छोग मिद्वार बिहार पुलिस के आधिकारिक वेबसाइट csbc.bih.nic.in पर जोगा कर अपलाई कर सकते हैं इन पदों के लिए आवेदन की तारीक 3 अगस 2020 तै की गई है इच्छोग और योगियों मिद्वार के पास मानेता प्राप्त बोर्ट से बारहभी पास सर्टिफिकेट होना अनिवारे होगा आवेदन की नियोंतम उमर 18 साल वह अधिक तम 24 साल तै की गई है वधान सभा चुनाफ की जिम्बदारी सौपी गई चीफ सेकरेटरी दीपक कुमार को बिहार वधान सभा चुनाफ की सारी जिम्बदारी बिहार के मौजुदा मुख्यसाचिफ दीपक कुमार को सौप दी गई है बिहार सरकार के अनुसंशापर केंदर सरकार ने 1984 बैच के IPS अधिकारी दीपक कुमार को 6 महीने का सेवा विस्तार दे दिया है मुख्य सचिप दीपक कुमार आने वाले 30 अगस्त को हालक की सेवा निर्वित होने वा रहे थे मुख्यमंत्री नितीश कुमार के अध्यक्षता में हुई बैठक में तीन एजेंटों पर मुहर लगाई गई है खबरों की माने तो नितीश काबिरिट ने बिहार वधान सफा मंडल का मौनसून सत्र बुलाने का फैसला लिया है नियोजे सिक्षकों के लिए 15 अगस्त से सेवा शर्थ लागू कर सकती है बिहार सरकार सभी नियोजे सिक्षकों के लिए एहम सूचना बिहार सरकार 15 अगस्त से सेवा शर्थ सिक्षकों के लिए लागू कर सकती है जुसमें की राजो के लगभग पौने चार लाख नियोजी सिक्षकों को फायदा मिलेगा मही मुख्य मद्र नितीश कुमार के अध्यक्षता में क्याबिरेट ने सेवा शर्थ के लिए गठित कमिटी के पुर्णर गठन पर मुहरलगा दी है मिली जानकारी के अनुसार 11 अगस 2015 को ही नियोजी सिक्षक और पुस्तकाले अध्यक्षों के सेवा शर्थ निर्मान के लिए मुख्य महा दिवक्ता शामिल थे इस कमिटी के सहियों के लिए एक उप समीती का भी गठन किया गया है पटना से विभन राजयों के रहे चलाई जाएंगी नीजी ट्रेन देश भर में नीजी ट्रेन चलाई जाने का असल सलाज जारी है इसक्रा में पटना क्लस्टर में कुल मिलाकर 10 रूटों पर ट्रेन चलाने की घोशना की गई है जिसमें पटना से नई दिली, बैंगलोरोपु, ने मुंबई और गया से आनंद विहार टर्मिनल समेत अन्य जगों की ट्रेन के नाम शामिल है जो इसके लिए 1 जुलाई से नीजी चेतर की कंपनियों से रिक्वेस्ट फॉर क्वालिफिकेशन की मांगी गई है इसमें कुल 10 रूट पर कंपनियों की ओर से प्रस्ताव भेजेगे हैं इसके बाद रेल्वी और नीजी कंपनियों के बीच विभिन प्रकार के समझोते पर सेह्मती बनने के बाद ट्रेन संचालन को मंजूरी दे दी गई है पटना के पालिगंज में हुई शादी समारों में दूले के पिता के खिलाफ मामला हुआ दर्ज पटना के पालिगंज में नई COVID-19 संक्रमन की चेन बन गई है क्योंकि पटना के पालिगंज में हुई शादी समारों में वाराती बन कर पहुँचे 110 लोग इसके चपेट में आ चुके हैं इसके बाद से जुलाधिकारी के निर्देश के बाद पालिकंज प्रकंट के डिहपाले निवासी और दूले के पिता के खिलाफ मामला दर्ज कर दिया गया है। बिहार में COVID-19 के मरीज काफी ज्यादा मिल रहे हैं आकड़े बेहचोक आने वाले हैं जिसको देखते वे राज्य सरकार ने या फैस्ता सुनाया है। वहीं डॉक्टर की छुट्टी कैंसल करने की जानकारी स्वास्ते वे भाग के संयुक्त सचिव अनिल कुमार ने जारी की है। और बताया है कि सरकार ने साफतोर पर यह स्पश्ट कहा है कि COVID-19 के रोख थाम के लिए विशेश चौक्सी और स्वास्ते सेवाओं की बहाली के कारण छुट्टिया क्यांसल की गई है। इच्छा प्रकट की है जो संस्थान में मैंने कभी पढ़ने का सपना देखा था उसी संस्थान में मुझे वेबिनार के माध्यम से बोलने का मौका मिलने जारा है। इस इक्रम में तेजस्वी आदव ने अपना माफी नामा जारी करके सब को चौका दिया है। जिसके तेजस्वी आदव ने 15 साल के लालू राबरी साशनकाल में हुई गलतियों के लिए माफी मांगी है। एक कारेकरम में कारेकरताओं को संबोधित करते वे उन्होंने कहा कि 15 साल के राज़ो साशनकाल के दौरान अगर किसी प्रकार की गलती हुई है तो वो उसके लिए माफी मांगते हैं। ठीक है 15 साल हम लोग सत्ता में रहे हैं और हम तब तक सरकार में नहीं थे। हम तो छोटे थे इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि लालू जी ने सामाजिक नयाय नहीं किया है। रलत नारायन मिथला विश्विद्याले में CETB8 2020 की परिक्षा होने वाली थी मगर अब इसे स्थगित कर दिया गया है। अपनी तारीफ में उन्होंने कहा कि जब नितीश कुमार को मौका मिला तो उन्होंने 5 साल तक बहतर काम किया। 2010 से लेकर 2020 के बीच में काम के मामले में नितीश जीरो रहे हैं। हाला कि अब बिहार को आगे देकर युवाही जो सकते हैं चाय वो तिजस्वी आदव हो, कनहया कुमार हो या चुराक पासवान हो या फिर मुकेश सहनी हो। पटना जुले के ही रहने वाले एक दुलहन ससुराल से सीधे पहुची अस्पताल, पटना जुले के बाठ के अस्पताल में ससुराल से सीधा एक नई नवेली दुलहन पहुची अस्पताल, जिसके बाद पूरा अस्पताल भोचक का होकर उसी को देखता रहा। मिली जानकारी के नुसार शादी के बाद वह COVID-19 जाज के लिए सीधे ससुराल से अस्पताल पहुची और साथ ही बारातियों को भी लेकर COVID-19 स्क्रीनिंग के लिए पहुची बार्धनुमंडल के रेटाइड विजे सिंग के भधीजे की शादी दो दिन पहले नागपूर में होई थी शादी में शरीक होने वाले गुरवार को हवायात्रा करके पटना पहुचे थे जिसके बाद दुलहन के साथ लोट रहे मिली जानकारी के नुसार आकाश ये बिजरीगिरने से बीते दिन आठ और वही विरहस पतिवार को 26 लोगों की जान भी चली गई थी जिसकी पुष्टी आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से की गई है जिस पर मुख्यमंत्री नितीश कमार ने गहरी शोक संवीद नाव्यक्ती है आश्रतों को 4-4 लाख रुपे और विलम अनुग्रह अनुदान देने का मुख्यमंत्री ने निर्देश भी दे दिया है बिहार के CEO के तबादले पर लगाई गई रोक CEO के तबादले पर मुख्यसचिप ने फिलहाल रोक लगा दी है मिली जौनकारी के अनुदार मुख्यसचिप ने बिहार में saeowe के तबादले पर रोक लगाने का फैसला सुनाया है इसके लिए मुख्यसचिप की तरफ से आदेश भी जारी कर दिया गया है मुखे सचिफ की तरफ से जारी के गया देश के अनुसार राजस्वे एवं भूमी सुधार विभाग में 27 और 30 जून को जन पदाधिकारी और फिर समीती के पदाधिकारी का स्थाना न्तरन किया गया है उनके कारेपाली का नियामावाली में नियामों का अनुपालन नहीं किया गया है और यही कारण है कि उनके तबादले पर फिलहार रोग लगाई जारी है बिहार के तीन जिलों में होने वाले बारिश और आकाश्य बिजली के लिए मौसम विभाग ने किया सचेत मौसम विभाग ने एक बार फिर से बारिश और आकाशे बिजली गिरने के मामले को लेकर बिहार के तीन जिलों में सतर्कता जारी कर दी है जिसके तहट भागलपुर बांका और जमूई में भारी बारिश और आकाशे बिजली गिरने की संभाव ना जताई गई है इतना ही नहीं बिहार के अलग-अलग इलाके में हो रही बारिश के कारण मौसम विभाग ने 48 घंटों में तेज बारिश होने का पुर्वा नुमान जारी करते वे सभी लोगों से घरों में रहने की ही अपील की है इस बार देव घर में श्रावनी मेले का इस बार हो सकता है लाइफ दर्शन PMCH में सोमवार से COVID-19 की जाच होगी शुरू, PMCH में आज सक COVID-19 की प्रक्रिया पूरी तरीके से बंद रहेगी, खबरों की माने, तो माइक्रोबायोजी में सोमवार से COVID-19 के टेस्ट की प्रक्रिया फिर से शुरू होगी, क्योंकि बीते दिन शहर में 478 ने मरीजों की जिसके बाद अस्पताल को पूरी तरीके से सानिटाइज करवाये जाने का फैसला सुनाया गया है। कमीटी में प्रदेश अध्यक्ष, भूदेव चौधरी, राश्ट्री कोशा अध्यक्ष, राजेई शियादव और प्रदेश कारेकारी अध्यक्ष विरेंद्र कुष्वाह का नाम शामिल है। जिसमें साफतोर पर कहा गया है कि बॉलिवुड अभिनेता सुशान सिंग राजपूत के कथित जान लेने के मामले में सीबी आई जाच करवाई जाए। और आजगीर में बन रहे है फिल्म सिटी का नाम अंकर भी उनके नाम पर किया जाए। कुल्दीप यादव ने महेंदर सिंग धोनी को लेकर कही एहमबाई। के शुरुबात की थी तो वो फिल्ड जमाने में माहिर थे। उन्हें पता था कि कौन सी गेंद खेलनी है। यकिनन उनके नहीं होने की कमी हमेशा खलती रही है और आगे भी खलती रहेगी। जियो ने लॉंच किया जियो मीट फीचर चीन के 69 मोबाईल अप्लिकेशन पर प्रतिबंध लगाने के बाद भारत में स्वदेशी आप को लेकर मांग जोर शोर से देखने को मिल रही है। इसक्रम में Reliance ने अब एक स्वदेशी वीडियो कॉन्फरेंसिंग आप को लॉंच किया है। इसके लाव हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे मगर समय क्या भाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। बेल आइकोन दबाना ना भूले और अगर आप ए वीडियो हमारा फेस्बूक पर देख रहें तो इस वीडियो को लाइक करें और जादर जादर शेयर करें। धन्यवाद!